लाट कर देदा थाए dimensions दो चीजें अत्मा लेकर जाएगी अपने साथ जब आत्मा शरीर चुड़ेगी तो चीजें अपने साथ लेकर जाएगी एक अंसकार और एक जो हमने एक दूसरे के साथ साथ क्रेट कर लिए कार्वेक अकाउँट मैंने अभी इनके लिए negative energy create कर लिय इनके साथ कुछ गलत भी कर दिया, इनको धोखा भी दे दिया cheat भी क्या, बौत कुछ कर लिया time आया, costume change इनका भी costume change जब हम दो आत्माई फिर से मिलेंगी, तो energy वापस आएगे या नहीं आएगे आएगे या आपको breakfast पे मिली, बात करते-करते हमारी कुछ argument हो गई the meeting did not end on a pleasant note अब अगर हम lunch पर मिलेंगे तो हमारी second meeting कैसी होगी थोड़ी सी? second meeting कैसी होगी? it will start on where the first meeting ended, a little disturbed note, अगर second meeting भी disturbed रही फिर तो third meeting कैसी होगी? and it can get unless किसी एक meeting में दोनों में से एक decide करेगा change change, बहुत जगड़ा हो गया इस बार I will behave the right way तो वो meeting क्या हो जाएगी? change अब breakfast से लंच में हमें दिखाई दे जाता है आज किसी के साथ हमने गलत किया, तो अगले हफते हम उनके साथ, वो हमारे साथ गलत कर रहे हैं, वो हमें दिखाई देता है लेकिन आज मेंने किसी के साथ गलत किया और पचास सो साल के बाद वो मेरे सामने आते हैं, तो हमें दिखाई नहीं देता क्यों? क्योंकि तब तक memory क्या हो गए? memory क्या हो गए? delete, so we don't know अब जो हमारे जीवन में परिस्थितियां आती हैं look at all that is coming to us in our life लोगों का व्यवाहार और situations कभी-कभी ऐसे आते हैं कि हम कहते हैं, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? आता है ऐसा थोट? आता है ऐसा थोट? मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? चोटी-चोटी चीजों के लिए हम उंगली यहां रख देते हैं इसकी वज़े से, इसकी वज़े से, इसकी वज़े से बड़ी बात के लिए हम उंगली कहां रख देते हैं? बड़ी बात के लिए हम उंगली कहां रख देते हैं? क्योंकि ये भी एक हमने बच्पन से सुना था कि जो कुछ मेरे साथ हो रहा है वो किसकी मर्जी से हो रहा है? Agreed? Agreed? जो कुछ हो रहा है इश्वर की मर्जी से हो रहा है Agreed? Yes or no? पत्ता पत्ता भी उसकी मर्जी से हिलता है Right? Yes or no? Yes or no? Everything is happening according to God's will सुना है पढ़ा है अब उस पर सोचते हैं कि if everything was happening according to God's will अगर हरेक का भाग्य हरेक की डेस्टिनी भगवान लिख रहा होता तो हम सब की डेस्टिनी कैसी होती? अगर भगवान सब की डेस्टिनी लिखता न तो आपकी जादा अच्छी न होती क्योंकि कोई बिमार न पढ़ता भगवान किसी के भाग्य में बिमारी नहीं लिखेगा जैसे आप अपने बच्चे के भाग्य में कभी बिमारी नहीं लिखेंगे आप चाहेंगे आपका बच्चा बिमार हो नहीं वो भी हमारे भाग्य में कभी बिमारी नहीं लिख सकता आज तो हमारे भागय में क्या क्या हो रहा है आज इस रिष्टी को देखो क्या क्या हो रहा है this is happening by God's will दो belief system है जो बच्छपन से सुने सब कुछ भगवान की मर्जी से हो रहा है and दूसरा belief system जैसा करम वैसा फल करम हमारे सारे perfect नहीं तो इसलिए फल भी कई बार थोड़ा सा perfect नहीं तो दोनों में से कौन सा belief system right लगता है and इसका मतलब next time जब मन में ये question आएगा मेरे साथ ऐसा क्यूं तो उंगली कहा जानी चाहिए कर लो कर लो अभी करू उंगली कहा जानी चाहिए मेरे साथ ऐसा क्यों क्यूंकि मैंने कुछ ऐसा किया था it's perfect no problem अब मुझे क्या करना है उसको इस पार ठीक करना है जो करम हमने किये उसका consequence तो आएगा ही it's like अगर मैंने अपनी health का ध्यान नहीं रखा it's a करम consequence क्या आएगा बीमारी अब जब वो बीमारी आई अगर मैंने कहा ये उसकी वज़े से है तो मैं ठीक करने के लिए भी किसको application डालूँगे मुझे ठीक कर देना हम भी रोज उसको application डालते है मेरी life में ये ठीक कर देना ये ठीक कर देना incentive भी देते हैं साथ में अगर ठीक कर दिया तो ये मिलेगा because we thought वो ठीक करता है उसने बिगाड़ा वो ही ठीक करेगा जैसा करम वैसा फल मतलब मैंने जो करम किया उसका consequence मेरे सामने बीमारी आई अब मुझे क्या करना है अगला करम अब मुझे अगला करम क्या करना है इस बार ध्यान रखना है अगर इस बार भी ध्यान नहीं रखा तो फिर फिर खिर से consequence आएगा and फिर से consequence आएगा and हर बार जब आएगा if we kept blaming then we did not take personal responsibility of our destiny every thought, word, action please take this very carefully every thought, word, action which means energy जो हम create करते हैं जो हमसे बाहर radiate होती है ये है हमारा करम करम means energy from me going out ये करम है ये thought, word, action जिरुफ action नहीं, thoughts आज मैं किसी के साथ बहुत अच्छा व्याबाहार कर सकती हूं लेकिन उनके लिए अंदर अच्छा नहीं सोचती तो वो कौन से करम में जाएगा? करम यहां है क्योंके हम actions कम करते हैं सोचते जादा है तो जादा energy mind से जा रही है now attention every thought, word, action, energy I create, send out, करम परिस्थिती जो सामने से मेरी तरफ आ रही है मेरे जीवन के challenges मेरे जीवन में कोई बहुत अच्छे scenes लोगों का मेरे साथ व्याबाहार यह सब कुछ situations जो मेरे लिए सामने से आ रही है वो है मेरा यह था मेरा करम energy in this direction is करम energy जो वापस आ रही है वो है मेरा वो है मेरी destiny, वो है मेरा भाग्य मैं इन से कैसे बात करो मेरा करम यह मेरे से कैसे व्याबाहार करें मेरा भाग्य मेरी destiny, मेरा फल अब हमें इन दोनों के बीच का क्या मालूम पढ़ गया connection कि जो वापिस आ रहा है जो वापिस आ रहा है वो कभी न कभी यहां से गया था